श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित हैं चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तों चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे स्थान में रहेंगे यानि धनभाव में रहेंगे जी हाँ ये चंद्रमा की पोजीशन काफी अच्छी रहे किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते है दोस्तों ये दिन आपके लिए आर्थिक तरकी के नए रास्ते खोल सकता है ये दिन आपको आर्थिक तरकी जरूर दिलाएगा आपके खर्चे कम होंगे वह आई ज्यादा रहेगी पीजुल के खर्चे पी इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी नोकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है ग्रहमान आपके पक्ष में है आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपके कारेक्षेत्र में वातावरन आपके अनुकुल रहेगा सहकर्मचारियों का सहयोग आपको मिलेगा आपके अधिकारियों से शाबासी भी इस समय में आपको मिल सकती है यानि आपका काम बहुत बढ़िया रहेगा जिससे आपके अधिकारी आपसे प्रभावित होंगे आपके कामों में मन भी लगेगा बोनस या सैलरी बड़त भी इस समय में होने की संभावना रहेगी धन प्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है अगर इस समय में नोकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करे ग्रहनक्षत्र अनुकुल है लाब जरूर मिलेगा मनुमांचीत नोकरी आपको इस समय में मिल सकती है अगर स्टूडन्स की बात करते है तो स्टूडन्स के लिए समय शुब रहेगा इस समय में महत्व पुरुन फैसले ले और उस पर अमल करें लाब जरूर मिलेगा जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होगे आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है जो विद्यर थी अपने परिवार से दूर रहते हैं उन्हें परिवार से मिलने का मौका इस समय में मिलेगा यात्राय होने की भी समभावना रहेगी परिवार में कोई फंक्षन या कोई छोटी पार्टी होने की भी समभावना बनी रहेगी अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करते हैं तो love life के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है partner से मिलना, घुमना, फिरना, साथ समय व्यतित करना इन चीजों के लिए समय काफी अनुकूल है एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा वो संबंद अधिक मधूर बनेगे partners के बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अन्बन बनी हुई है तो वो अन्बन जरूर दूर होगी प्रयास जरूर करे, अन्बन या किसी तरह की दूरिया है तो मिट जाएगी दोस्तो हर काम में इस दिन आपको काम्याभी मिलने के संकेत है tension नहीं रहेगा, सोच positive रहेगी, pending कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है तो कोई pending काम है तो इस समय में आप पूरा करने की कोशिश करे, वो काम पूरे हो जाएगे Married Life भी इस समय में मधूर रहेगी Partners एक दुसरे को अच्छे से समझेगे प्यार वशांती का माहोल आपके घर में आपके परिवार में आपको इस समय में देखने को मिलेगा अगर स्वास्ते की बात करें सेहत की बात करें तो ये समय आपके स्वास्ते के लिए भी अच्छे संकेत दे रहा है दीहा सेहत सम्मंदित कोई भी परिशानिया आपको नहीं सताएगी पूरानी चल रही जो बीमारिया है उसमें भी आपको आराम मिलेगा इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छे रहेगी प्रसनत आव आनंद में दीन व्यतित होगा दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करें अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है तो अपने फिटनेस पर अपने रहनसेन पर खान पान पर ध्यान जरूर दे सुबे टहलना जारी रखे एक्जरसाइज जरूर करे सोच पॉजिटिव रखे और मन में हमेशा अच्छे विचारों को आने दे क्योंकि हमारे मिन में जो भी विचार बार बार आते है उन विचारों से ही हमारा फ्यूचर बनता जाता है तो आमारे विचारों पर भी हमारा नियंत्रन होना काफी ज़रूरी होता है इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बात ये वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं, तो ये अशुब होता है ठीक प्रकार से रखे, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते यह तो बहुती गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं, दोस्तों ध्यान रखे, प्रूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध् देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट ड नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप एसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नह चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में च्रिडशेडा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते ह उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अग पुरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, और अगर आपके घर में मकडी का जाला है, तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है, और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करें दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साप सुत्रा मुख्यदार, मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमित है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद